कोरोना महामारी के कारण लॉकडाउन से पूरा देश घरों में कैद है। ऐसे में सरकार ने कोई भूखा नहीं सोए, इसके लिए खाद्य सुरक्षा के पात्रों को निःशुल्क गेहूं वितरण कर रही है। लेकिन कुछ लोग संकट की इस घड़ी में भी अपना फायदा खोज रहे हैं। मामला पाली के देसूरी का है, जहां उपखंड अधिकारी ने एक महिला और पुरुष को खाद्य सुरक्षा का अनाज बेचते रंगे हाथों पकड़ा, जिसके बाद मौके पर पहुंचे प्रशासन ने 50 किलो गेहूं जब्त किया और गेहूं को खरीदने वाले दुकानदार सहित महिला पुरुष के खिलाफ आवश्यक वस्तु अधिनियम के तहत मामला दर्ज करवाया। कोरोना वायरस और लॉकडाउन की।